हुआ है बरीवन मैं महांद पानड़े आप लोग का अपने यूट्यूब चैनल केसी आई टाइल इस पेसलिस में फिर से हार्दिक स्वागत वर अविनादन करता हूँ मैं आसा करता हूँ कि आप लोग स्वस्त होंगे मस्त होंगे आप लोग को मालूम है कि मेरे द्वारा कराया जा रहा है जिसमें मैं आप लोगों को practical classes प्रवाइट कर रहा हूं आज मैं wordpad का अगला part ले करके आया हूं इसने भी मेरी last videos ना देखी हूं वो हमारे channel पर visit करें और last videos को देखे रहेंगे तभी आगे की चीज़ें समझ में आएंगी यदि आप नए है channel पर तो आप channel के playlist में जाएं और वहां से आप computer basic course में step-by-step videos को देखेंगे तो आपको complete knowledge हो जाएगा तो wordpad की window पर चलने से पहले हम एक बार आपसे कहेंगे यदि आप channel पर नए हैं तो चैनल को subscribe जरूर करें वीडियो अच्छी लगे तो like करें share करें तथा notification सबसे पहले प्राप्त करने के लिए वेल आइकन जरूर प्रेस कर लें तो चलिए देखते हैं wordpad का अगला पर हम आ चुके हैं wordpad की window पर मैं एक बार आप लोगों को rewind करा दूँ मेरी जो last class थी उसमें मैंने आप लोगों को home menu जो आपका है उस ribbon के अंतरगत हमने clipboard tab font tab और paragraph tab बताया हुआ था आज मैं उसके आगे continue करूंगा और आज ये वीडियो जो होगी वो wordpad की last video होगी आज मैं इसमें wordpad को finish करूंगा इंस आज मैं insert tab से आप लोगों को पढ़ाऊंगा insert tab है editing tab है और आपके menu वार में जो view menu है इसको भी मैं completely आज बताऊंगा so very carefully आप वीडियो को देखेंगे जो हमारी last classes है उसको जरूर देख लें यदि आप उसको देखे रहेंगे तभी आपको आगे की चीज़ें समझ में आएंगी because मेरे द्वारा जो भी वीडियो प्रवाइट की गई है वो step by step पिक्चर को ले सकते हैं पिक्चर पर क्लिक करेंगे तो आपकी जो system में आपके computer में कहीं भी जो pictures हैं वाल पेपर हैं उन सब को आप यहां पर use कर सकते हैं अब देख पा रहे हैं धेर सारी images कुल गई हैं तो हम किसी भी image को यहां से ले लेते हैं और यहां से open करते हैं यह image आपके work area पर आ चुका है चाहे तो image को हम यहां से बड़ा कर लें छोटा कर लें जो भी हम इसमें changes करना चाते हैं उसको हम यहां से कर सकते हैं आपने देखा image हमने यहां से open किया image के नीचे दो option है एक option है change picture और एक है resize picture चेंज picture का क्या sense है यहां पर हम change picture पर क्लिक करेंगे तो हम directly किसी picture को यहां से change कर सकते हैं क्लिक करते हैं और उस picture पर direct वूप चेंज हो जाएगी तो इस तरह से हमें पिक्चर पसंद नहीं आई है जो हमने picture लिया है हम change करना चाहते हैं तो फिर से हमें इसको delete करने की भी जरुरत नहीं है डिरेक्ली हम change picture पर जाए और यहां से जो हमने destination चुना हुआ होगा picture लाने के लिए वहां पहुंच जाएंगे चाहें तो इस location को change करके किसी अधर location में यह दिया आपका picture है तो आप वहां से भी ला सकते हैं ऐसा नहीं है कि जो location आपने open किया हुआ है वहीं से आप picture ले सकते हैं मिल्स कहीं से भी आप picture को present कर सकते है यहां थे हमने select किया और okay किया आप देख पा रहे हैं इस तरह से picture change हो जा रही है अगर हमने इसको बढ़ा कर लिया इसकी size को बढ़ा लिया तो आप देखें picture में एक option है resize picture resize picture करके हम यहां से picture को horizontally vertically हम resizing कर सकते हैं हम अलग-अलग अगर horizontal और vertical दोनों setup हम अलग-अलग करना चाहते हैं तो यहां से हम aspect ratio जो है इसको lock है इसको हम यहां से अटा देंगे और हम picture को 100% करना चाहते हैं और okay करते हैं तो यह 100% जो इसका horizontal scale था वो 100% में आ गया है because जब हमने इसको grow किया इसकी size को बढ़ाया तो यह vertically भी बढ़ गया था तो हम यहां से जा करके vertical भी इसको हम set कर सकते हैं 100% पर हम यहां चले जाए और इसको 100 करके हम यहां से okay करेंगे तो picture की original size जो है वो original size में आ गया है means यहां से हम picture को बढ़ा भी कर सकते हैं और छोटा भी कर सकते हैं इसकी size को हम बढ़ा घटा सकते हैं हम direct बढ़ाना चाहते हैं हम इसको डेल सो में size में कर दिया हमने अब देखिए lock aspect ratio लगा है तो horizontal और vertical दोनों एक साथ size grow हो जाएगी अगर हमें बढ़ा है horizontal और vertical दोनों ही 50% हो गया और okay मतलब इसका आधा freshness वही रहेगी जब vertical और horizontal आप उसको size को छोटा करेंगे तो इस तरह से हम resizing का work भी कर सकते हैं हम यहां से 100% कर दें और enter कर दें तो आपकी में जो है 100% में आ जाएगी means picture से हम picture present भी कर सकते हैं direct picture को change कर सकते हैं और उसकी size में भी परिवर्तन यहां से कर सकते हैं अगला option हम देखते हैं paint drawing पीछे की classes में मैंने paint को completely आपको पढ़ाया हुआ है तो wordpad में हमें painting work करना है तो हम direct paint drawing यहां से कर सकते हैं तो इस option पर हम click करेंगे तो आपके सामने paint की window आ जाएगी एक drawing window आपके सामने present हो गई हमें यहां tools का इस्तमाल करके work करना चाते हैं तो हम कर सकते हैं या फिर हमने direct shape बनाना है तो हमने यहां से direct कोई भी shape ले लिया और इस shape को यहां पर हमने present किया जब हमारा selection है तो यहां से हम outline style हम change कर सकते हैं कोई भी format हम outline में दे सकते हैं solid style outline में देना चाते हैं और यह solid color हमने इसको provide कर दिया आप ध्यान देंगे यह आपका foreground color हो और यह जो आपका white है यह background है तो हम color to select select करेंगे यहां से और इसमें हम fill color की कोई भी style provide करेंगे हम चाहते हैं यह oil format में paste हो अब यहां हम चलते हैं कोई भी formatting हम यह color paste कर सकते हैं यह oil format में आ गया तो इस तरह से हम image को use कर सकते हैं drawing यह यहां पर कर सकते हैं और जहां हम यहां से इसको close करेंगे तो इस तरह से आपके pen मैंने वहां से pen को close किया और जो हमने pen में drawing किया हुआ था वो यहां पर आपके सामने present हो गया means कहने का मतलब यह है कि हम wordpad में भी pen का work कर सकते हैं pen drawing के option के द्वारा यह काम हम control D करके भी इसको हम present कर सकते हैं जबकि यहां एक option है insert object इसके द्वारा भी हम कर सकते हैं लेकिन सुविधा के लिए pen drawing आपको अलग से दे दिया गया है पूरानी कोई भी window आप पढ़ेंगे जो आपका Windows 7 है या उससे भी पूराना जो वर्जान आपके पास है उसमें आपको यह options नहीं मिलें और इसका view भी थोड़ा सा change होगा pen drawing आपको समझ में आया होगा because आपको pen के बारे में पूरा knowledge है यदि नहीं है तो हमारी पिछली classes आप जरूर देख लें फिर आपको pen का complete knowledge हो जाएगा अब हम देखते हैं data and time यहां से date or time के कई सारे format हैं जो हम यहां से directly present कर सकते हैं जहां पर हमारा insertion point होगा वहां पर यह present होकर के आ जाएगा जो format हमने वहां से चुना होगा हम directly इसको grow भी कर सकते हैं इस तरह से आपका font grow करके आ गया है अगला option हम देखते हैं insert object हम cursor कहीं भी रख सकते हैं अपना insertion point कहीं भी रख लें यहां से insert object पर जाते हैं तो एक dialogue आ create new, create from file अगर हम file से लाना चाते हैं तो file से भी create कर सकते हैं या फिर directly हम यहां से new object format यहां से हम ले सकते हैं अलग-अलग applications हैं जो application आपके computer system में installed हैं वो यहां से आपको कुछ भी आपको भी काम कर सकते हैं जैसे हमें reader से कुछ करना है हमें photoshop से image लानी है या microsoft graph chart लाना है means जो भी applications basic applications अभी इसमें आपको so कर रहे हैं हमें drawing यूज़ करना है तो हम यहां से drawing होगरा का भी work कर सकते हैं अगर picture लाकर के आपको दीपता है मैंने अगर हम ms word से picture लाना चाते हैं तो यहां पर microsoft office word है यहां पर click करेंगे और यहां से ok करेंगे आप देख पा रहे हैं ms office word document यहां खुल करके आ गया है यहां से चाहें तो हम इसकी size को बढ़ा कर ले इस तरह पूरा window आपके सामने आ जाएगा हम चाहते हैं कि इसमें हम picture ले ले तो picture को हम यहां से present कर सकते हैं directly insert कि हमने picture को और यहां पर हम चाहते हैं कि थोड़ा सा कुछ अगर हम word ms word open कर रहे हैं तो थोड़ा सा हम एक attractive word लिखना चाहते हैं तो यहां से चले जाए हम word art ले ले लेते हैं यहां हमने लिख दिया मैंने channel का नाम लिख दिया इसको select करके हम bold कर देंगे बोल्ड कर दिया और यहां से ok कर देंगे आप देख पा रहे हैं इस तरह से आपका KCI Tally Specialist channel का name लिख करके आगया इसमें हमें movement करना है हम यहां से जाएं in front of कर लेंगे text को तो हम इसको कहीं भी move कर सकते हैं हम चाहे तो इसके पीछे का shadow है उसको यहां से हम अटा देते हैं shadow हाट गया और यह जो आपका लिखा हुआ है KCI Tally Specialist यहां present हो गया यहां से इसको close क कर देते हैं तो यह जो मैंने काम किया है आपके wordpad पर present हो जाएंगे अब आप देखें यह wordpad की जो window है इसमें इस तरह से ड्रै करके हम matters को ले लेंगे आप देख रहे हैं हम है wordpad में लेकिन हमने MS word से यह picture और text लिख करके ले लिए हाँ पर तो इस तरह से insert object का इस्तमाल करक कि हम कोई भी work किसी भी application का work कर सकते हैं अपने wordpad में जबकि आपको मैंने पिछली classes में ही बताया है कि notpad, pent और wordpad यह तीनों basic applications हैं जो operating system के अंतरगत हैं यह applications आपको accessories में मिल जाते हैं means यह operating system के साथ ही installed हो जाते हैं इसको हमें अलग से installed नहीं करना पड़ता है जिसे MS office आपका tally है, dtp के options हैं, page maker, coral drop, photoshop, अदरवास कोई भी application है जो हम use करते हैं अलग से, उसको हमें अलग से installed करना पड़ता है, but notpad, pent, wordpad यह हमें installed नहीं करना पड़ता हमारे operating system के साथ ही installed हो होगे आपका insert object, अब हम चलते हैं, find, replace and select all means editing tab को हम पड़ते हैं, insert tab आपको अच्छे से समझ में आया होगा, यह कोई भी दिक्कत रहती है, तो आप repeat करके वीडियो को देख लेंगे, तो आसानी से आपके समझ में आ जाएगा, चलिए इसको हम यहां से delete कर लेते हैं, select करते हैं, पूरा और delete कर लेते हैं, यहां पर हमने कुछ matter ले लिया, इस तरह से, इसको हम थोड़ा सा grow कर लेते हैं, इसे bold कर लेते हैं, और अब हम चलते हैं, find का स्तमाल करते हैं, editing हमें इसमें कुछ भी editing करना है, तो जैसे find मतलब होता है, कुछ भी खोजना है, सर्च करना, find कर आया है, तो यहां से हम text को find कर रहे है, text, text लिख लिए हमने, अब देख पार है, text कई बार आया है, तो हम जानना चाहते हैं, कितनी बार है text, तो यहां से find next करेंगे, यहां text लोगो लिखा, और हम find next करना start करेंगे, यह दिखे, जहां हमारा insertion point रहा होगा, वहीं से सर्च कर करना start करेंगे, और जहां पर इस end हो जाएगा, वहाँ बता देगा कि document में अभी आपका end हो चुका है, आप ध्यान देंगे, यहां पर जो text लिखा हुआ है, वो small letter में है, और हमने यहां पर दिया है, text को T capital कर दिया है, तो यदि हम match whole word only कर लेंगे, वहीं एक single word जो है, उसक के बाद जब वो finish हो जाएगा, तो यहां से बता देगा कि आपका उस paragraph में वो finish हो चुका है, लेकिन इसमें अगला option है, match case, आप देख पा रहे हैं, यहां पर जो T है, वो capital है, और यहां पर small में ही है पूरा, means case match नहीं करेगा, तो यह search नहीं करेगा, हम यहां जाएं, find next कर हैं, तो बचाएगा, wordpad has finished searching the document, means जब तक case नहीं match करेगा, जिस case में हम लें लिखा है, हमने इसको title case में, या capitalize each word बोलते हैं, उस format में लिखा है, sentence case में लिखा है, मान सकते हैं, तो इसको जब हम यहां से find next करेंगे, तो नहीं दिखाएगा, means case same नहीं है, जब same case मिलेगा, त और फिर हम find next करते हैं, अब देख पा रहे हैं, यह find next के माध्यम से इसको हम find कर पा रहे हैं, because अब यहां पर जो case है, वो same है, तो इस तरह से हम find का इस्तमाल करते हैं, cancel कर दिया, replace एक option है, replace, place को परिवर्तित करना चाहते हैं, उसका अस्थान परिवर्तन, उस नेम को जिसे text के अस्तान पर हम next करना चाहते हैं, जैसे हमने लिख दिया next, text की जगापर हम next चाहते हैं, तो हम यहाँ पर find तो हम कर ले रहे हैं, replace करेंगे, तो अब देख पा रहे हैं, karışक्पा है, हम माद नेक्स्ट हो ग大 retrouver है, अगर हम replace आल कर देंगे, तो जहाँ भी text होगा, वहाँ सब next next करके आ गया because हमने यहां से replace कर दिया है अब हम क्या करते हैं यहां चाहें तो हम लिख दे next next लिख दिया हमने और यहां हमने लिख दिया text अब हम यहां से next को find करेंगे पर ले next आपका find हो गया replace करेंगे तो next फिर से text में परिवर्तित हो जाएगा अगर replace all कर देंगे तो जहां जहां next होगा सब text में परिवर्तित हो जाएगा तो इस तरह से हम replace का इस्तमाल करते हैं next option आपका select all हम Ctrl A करके भी select all करते हैं बट अगर हमें editing में select all का इस्तमाल करना है तो click करते ही select all हो जाएगा मतलब आपके work area पर आपके page पर चितना भी matter होगा चाहे वो picture हो text हो paragraph हो कुछ भी हो सब select all हो जाएगा एक साथ सब select हो जाएगे यहां से हम select all पाहर click कर देंगे तो deselect हो जाएगा मतलब selection हट जाएगा I hope editing भी आपको अच्छे से समझ में आया होगा अब हम चलते हैं view menu को देखते है विव menu आपका बहुत ही simple है इसमें भी तीन tab है आपके zoom tab है so or height tab है and setting tab है तो बहुत ही simple है आप यहां से zoom को बढ़ा सकते हैं जबकि आपके पास zoom slider है यहां से भी आप zoom in को बढ़ा सकते हैं और घटा सकते हैं आप देख रहें maximum zoom 500 है और minimum zoom 10 है तो हम इसको 100% लगा करके रखते हैं या हमने बढ़ा कर लिया हम direct 100% चाहते हैं तो यहां पर click कर देंगे 100% में आपका page हो जाएगा zoom in अब यहां से zoom in कर सकते हैं डारेक्ट देखे zoom in कर रहे हैं step by step हम इसको in करते जा रहे हैं मतलब zoom को बढ़ाते जा रहे हैं और यहां से zoom out करते जाएंगे zoom को कम करते जाएंगे 100% करना है तो directly हम 100 पर click कर देंगे और zoom 100% हो गया है आप देख रहे हैं यह ruler है आपका मैंने part out window बताया था जब आपको तब ही बताया था यह ruler है और ruler को चाहें तो यहां से हम hidden कर सकते हैं so hide आपका tab ही है यह zoom tab आपके समझ में आया होगा आप so hide tab में मैंने बताया ruler है ruler को यहां से हमने so कर लिया यही से hidden कर दिया तो इस तरह से हम so hide कर सकते हैं नीचे आप देख पा रहे हैं यहां से status bar को भी हम hidden करना चाहते हैं यह है आपका so or hide tab अब हम देखते हैं setting tab जो की बहुत ही important है इसमें दो option है first आपका word wrap और second है measurement units यहां से हम units को भी बदल सकते हैं जो ruler की measurement units है तो word wrap पहले हम देखेंगे यहां देखेंगे एक symbol आपका दिख रहा है एक line है उसके बाद तूट के दूसरी line है एक paragraph तूट के दूसरे paragraph है दूसरी line में चला गया means कहने का मतलब यह है कि word मतलब होता है सब्द wrap means होता है मोड़ो ना तो यहां से हम सब्द को मोड़ सकते हैं अभी हमारे सब्द जो है wrap to ruler है रूलर में सो कर रहा है अगर हम यहां चले जाए और यहां पर हम कर देखें रैप से related तीन option है एक है no wrap एक है wrap to window और wrap to ruler means यह जो हम text लिखेंगे वो ruler तक जाएगा और मुड़ जाएगा means wrap to ruler अगर wrap to window करेंगे तो पूरी window तक जाएगा text फिर मुड़ जाएगा अगर no wrap कर देंगे तो window के अंदर चिपने लगेगा text जैसा कि notepad में मैंने आप लोगों को बताया हुआ था तम यहां से no wrap कर देते हैं आप दे wrap to window करते हैं तो यहां से यहां तक मतलब text यहां तक लिख सकते हैं उसके बाद text directly मुड़ जाएगा means कोई भी text आपका hidden नहीं होगा window के अंदर आ गया अगर matter बहुत जादा है तो आपका vertical scroll bar होगा जिससे elevator को move करके hidden text को देख सकते हैं और यह दि हम wrap to ruler कर दें तो ruler के according आपका text setup हो जाएगा और ruler से जो आपका indent setting है पिछली वीडियो में मैंने indent के बारे में बताया हुआ था तो indent से बाहर आपका text नहीं जागेगा window में और wrap to window कर देंगे तो window तक जाएगा फिर वहां से मुड़ जाएगा wrap to ruler करेंगे तो ruler के अंडर में ही लिख पाएंगे तो यह होगे आपका word wrap हम देखते है measurement units यहाँ पर click करते हैं units अगर हम centimeter में करना चाहते हैं तो आप ruler को ध्यान देंगे यह देखे centimeter में format में आ गया है अगर हम inches किये हुए है जैसे पहले था तरिके inch format में है यहां से हम points में कर देंगे तो points format में आ जाएगा तो यहां से अपने ruler को हम फिकास में कर दिया तो फिकास में आ जाएगा यह measure कर सकते हैं units को यहां से means अपने ruler का unit हम यहां से change कर सकते हैं ऐसा नहीं है कि कि अगर हमें centimeter में माप करना है तो हम inches से centimeter को माप करें समझ में नहीं आएगा तो directly यहां से unity centimeter ले लेंगे और अपने paragraph के setting हम centimeter में कर सकते हैं यह दि हमें points में करना है तो अपने ruler का format हम change कर ले point में कर लें और उसको कर सकते हैं तो इस तरह से सरल तरीके से आप मेजर कर सकते हैं तो यह होगे आपका setting आई होप आपको view menu यह रिबन है आपका completely समझ में आया होगा कि इसमें last option है अगर देखा जाए तो help से अगर हम कोई भी मदद लेना चाहते हैं help पर click कर देंगे तो हमें window related help हम ले सकते हैं online help हम प्राप्त कर सकते हैं तो यह था आपका complete menu options और प्रतेक जो menu option है चाहे file हो home हो view हो complete मैंने आपको बताया wordpad आपका तीन वीडियो में मैंने complete wordpad आपको बता दिया यह wordpad का last वीडियो था I hope आपको wordpad अच्छे से समझ में आ गया होगा तो यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको आप like जरूर करें share करें चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लें मिलते हैं next day एक नए topic के साथ तब तक के लिए थैंक यू जैहिन